हे दोस्तों, how are you? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Physics Mail में। दोस्तों, आज से हम हमारा जो 11 फिजिक्स का कोर्स है उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं और इस सीरीज में हम टोटल जो 11 फिजिक्स है उसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आज का जो लेक्चर है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा फर्स्ट लेक्चर जो है मेजरमेंट्स पे। तो ये measurement ही हमने फर्स्ट चैप्टर क्यों लिया तो उसको जानेंगे। उसके पहले जानते हैं कि what do you mean by physics. So physics is a branch of science which deals with nature and natural phenomena. तो फिजिक्स क्या है भाई? तो जो नेचर है और जो नेचुरल फेनोमेनन्स है उसके बारे में पढ़ाई करना यानी फिजिक्स है। तो देखो, एंशिएंट पीरियड से जो भी ह्यूमन बीइंग था वो बहुत ही क्यूरियस था। उसके आजू बाजू में जो भी नेचुरल फेनोमेनन्स हो रहे थे उसके बारे में वो बहुत ज्यादा क्यूरियस था। वो देखता था डे एंड नाइट दोनों को देखता था, सीजन्स देखता था, वोल्केनोज देखता था, अर्थक्वेक्स देखता था, ये जो सारे फेनोमेनन्स थी उनके बारे में जानने की कोशिश करता था। और कई बार जब वो नहीं जान पाता था तो उसको रिलेट कर देता था गॉड से। But most of the times वो थिंक करते रहता था कि ये क्यों होता है। जैसे मून आता है जाता है, सन आता है जाता है, क्यों आता है, कहां पे जाता है, कैसे जाता है, कैसे घूमता है, ये सारी चीजें वो थिंक करते रहता था। यानी उसका माइंड बहुत ही ज्यादा क्यूरियस था। इसके लिए वो क्या करता था, अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करते रहता था। तो हम देख रहे हैं एनिशियंट, जब आर्किमिडीज से हम देख रहे हैं कि बहुत पुराने टाइम से ये जो एक्सपेरिमेंट्स है ये चले आ रहे हैं। तो वो एक्सपेरिमेंट करता था, फिर उसके ऑब्जर्वेशंस लेता था और ऑब्जर्वेशन लेने के बाद कंक्लूजन निकालता था। तो इसी तरीके से ये कई सदियों से चला आ रहा था। तो देखो दोस्तों, जो हमारा क्यूरियोसिटी है उसको सेटिस्फाई करने के लिए हमें एक्सपेरिमेंट्स करने पड़ते हैं और वो जो एक्सपेरिमेंट्स है उसमें हमें मेजरमेंट्स लेने पड़ते हैं, है ना। तो जो भी हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसके कुछ ऑब्जर्वेशंस होते हैं, मेजरमेंट्स होते हैं। तो ऑब्जर्वेशंस निकालने के लिए हमें मेजरमेंट्स करना बहुत जरूरी होता है। इसलिए सबसे पहले हमें जो पढ़ना है वो मेजरमेंट्स पढ़ना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं मेजरमेंट्स को आज यहां पे हम पढ़ना। तो देखो दोस्तों, यहां पे सबसे पहले जो हम देखेंगे कि मेजर आप किसको कर सकते हो, तो भाई फिजिकल क्वांटिटी को आप मेजर कर सकते हो। तो फिजिकल क्वांटिटी की डेफिनेशन ही है। क्या डेफिनेशन है फिजिकल क्वांटिटी की? अब फिजिकल क्वांटिटी यानी क्या होगा? A quantity which can be measure. तो फिजिकल क्वांटिटी यानी क्या होगा? A quantity which can be measure. जो भी मेजर हो सकता है, जो भी क्वांटिटी मेजर हो सकती है उसको आप बोलोगे physical quantity. Like for example length. तो लेंथ ऐसी क्वांटिटी है दोस्तों, आप मीटर में मेजर करते हो, मेजर करते हो, इसलिए लेंथ क्या है? फिजिकल क्वांटिटी है। मास क्या है? मास भी फिजिकल क्वांटिटी है, किलोग्राम में आप मेजर करते हो उसको। टाइम क्या है? टाइम भी फिजिकल क्वांटिटी है क्योंकि आप उसको मेजर करते हो सेकंड्स में। तो ऐसे ही आप वेट वगैरह, फोर्स, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी क्वांटिटीज है जो फिजिकल क्वांटिटीज है उसको आप मेजर कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, थोड़ा सा मैं भी आपको थिंक करने लगाता हूं। क्या आप मुझे बता सकते हो कि स्टोन क्या है?
या तो फिर बॉल क्या है? क्या ये फिजिकल क्वांटिटीज है? क्या ये फिजिकल क्वांटिटीज है? तो देखो दोस्तों, यहां पे ये जो डेफिनेशन है, उस डेफिनेशन को आप केयरफुली देखो तो आपको पता चल जाएगा कि स्टोन और बॉल ये फिजिकल क्वांटिटी है या नहीं। तो डेफिनेशन क्या है? A quantity which can be measured. तो भाई जो मेजर हो सकता है ना वही फिजिकल क्वांटिटी है। तो क्या स्टोन मेजर हो सकता है? तो भाई हमें नंबर्स में नहीं चाहिए। तो ऐसी कोई कैरेक्टरिस्टिक है जो मेजर होती है इसकी? हाँ, इसका मास मेजर होता है। तो स्टोन का जो मास है वो फिजिकल क्वांटिटी है। एक्चुअल में खुद जो स्टोन है वो फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। बॉल जो है, बॉल का आप मास मेजर कर सकते हो, उसका वेट मेजर कर सकते हो, इसका एरिया मेजर कर सकते हो, इसका वॉल्यूम मेजर कर सकते हो। ये सारी फिजिकल क्वांटिटीज है। बॉल इटसेल्फ एक मैटर है, वो फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। तो फिजिकल क्वांटिटी वो है जो आप मेजर कर सकते हो। मास हो गया, लेंथ हो गया, एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, डेंसिटी हो गया, ये सारी जो है, ये सारी की सारी चीजें मेजर हो सकती है, इसलिए इसको बोलते हैं हम फिजिकल क्वांटिटी। तो भाई फिजिकल क्वांटिटी मेजर होती है, लेकिन भाई measurement करने की जरूरत क्या है? क्यों हम मेजर करें? क्या हमें मेजर करना बहुत ज्यादा जरूरी है? तो चलो देखते हैं need of measurement. Need of measurement, क्यों मेजर करें हम? क्या जरूरत है भाई? अगर हमने नहीं मेजर किया तो क्या हमारा कुछ लॉस होने वाला है? तो यही देखते हैं। चलो देखो, मैंने मेरे घर पे एक पौधा लगाया, ठीक है, और वो पौधा बड़ा हो गया। अब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि भाई मैंने जो पौधा यहाँ पे लगाया है, मेरे घर पे जो भी पौधा मैंने लगाया तो वो बहुत बड़ा हो चुका है, ऐसे मैंने आपको बताया, ठीक है, बहुत बड़ा हो चुका है, बहुत बड़ा है। अब आप बोलोगे सर कितना बड़ा है, तो मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन मैं बताऊंगा आपको कि बहुत बड़ा है। अब आपने भी एक पौधा लगाया अपने घर पे, ठीक है, तो आप बोलोगे कि सर हमने भी पौधा लगाया था, अभी बरसात का मौसम आ रहा है तो हमने भी पौधा लगाया, तो वो जो हमारा पौधा था वो भी अभी बहुत बड़ा हो चुका है और बहुत बड़ा है हमारा भी पौधा। तो अभी मैंने भी सुना, लेकिन भैया हमें पता कैसे चले कि आपका पौधा बड़ा हुआ है, यानी आपका पौधा ज्यादा बड़ा है या मेरा पौधा ज्यादा बड़ा है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो यहां पे आपको करना होगा measurement. अब measurement आप कैसे करोगे? तो measurement करने के लिए आपने क्या किया, या तो फिर मैंने क्या किया, मैंने एक छोटी स्टिक ली और मैंने मेरा जो पौधा था उसको मेजर करना स्टार्ट किया। तो मेरे पास जो स्टिक थी वो इतनी बड़ी थी, ठीक है, इतनी बड़ी स्टिक थी। तो मैंने क्या कर लिया, देखो यहां से यहां तक इतनी बड़ी स्टिक थी, तो मैंने क्या कर लिया, ये स्टिक को उठाया, स्टिक को उठाया, चलो ये जो चौक है उसी को स्टिक मानते हैं, तो ये मेरी स्टिक है, तो मैंने इसको उठाया, ये वन, ये टू और ये टू पॉइंट फाइव।
तो ये जो स्टिक है उस पे जब मैंने इसको नापा तो ये 2.5 आया। कितना आया? 2.5, या तो फिर 3 आया, सपोज मैं 3 मान लेता हूं, ठीक है, थोड़े से हाइट और बढ़ाते हैं तो 3 आया सपोज। तो 3 स्टिक्स ये किसकी लंबाई है? ये मेरे पौधे की लंबाई है। और आपके पौधे की लंबाई कितनी है? तो आपने ये 1 और ये 2, तो 2 स्टिक्स ये आपके पौधे की लंबाई है। ओके, तो अभी यहां पे देखो, ये जो लंबाई है ये 2 स्टिक है आपकी, मेरी 3 स्टिक्स है। ओके, अब इसकी जो हाइट है, अब मैं क्या करूंगा, ये जो 3 स्टिक मैंने लिए थे, मैंने यही जो स्टिक है वो आपको दे दी। ये वाली जो स्टिक मैंने इस्तेमाल की वही मैंने आपको यहां पे दे दी। तो अब आप गए और आपने 2 स्टिक मेजर किया है ना। अब आपने फोन पे मुझे बताया कि सर मेरा जो पौधा है वो 2 स्टिक है, मैंने आपको बताया कि आपका जो, जो मेरा पौधा है वो 3 स्टिक है। तो यहां पे हमें समझ में आ गया कि किसका पौधा ज्यादा बड़ा है। ऑब्वियसली मेरा पौधा, पौधा ज्यादा बड़ा है, वो 3 स्टिक्स, उसकी जो लंबाई है वो कितनी है, वो 3 स्टिक्स है। तो इसका मतलब यहां पे क्या हुआ, देखो हमने कंपैरिजन कर लिया दो measurement से, और वो जो कंपैरिजन था वो हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। यानी अगर, अ, फिर कभी 10 सालों के बाद मैंने कोई और पौधा लगाया और मैं चाहता हूं कि इसका जो हाइट है वो कितना बड़ा है in comparison to 10 year before जो मैंने पौधा लगाया था, तो मेरे पास ये रीडिंग रहेगा 3 स्टिक। और तब 10 साल के बाद में भी मेरे पास अगर ये स्टिक है, मेरे पास अगर ये स्टिक है, ये वाली स्टिक चाहिए मुझे उसके लिए, तो मेरे पास अगर ये स्टिक है तो मैं फिर से मेजर करके कंपैरिजन कर सकता हूं कि भाई एक साल में ये जो पौधा था वो 3 स्टिक बड़ा था, वो पौधा 4 स्टिक बड़ा है, तो यानी उसमें ज्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। तो ये सब करने के लिए देखो मैंने यहां पे क्या किया है, मैं, मुझे एक नंबर मिला है, ठीक है, मुझे एक नंबर मिला है और दूसरा मिला है ये स्टिक। तो ये जो स्टिक है, ये जो स्टिक है यही मेरा यूनिट है, तो यही मेरा यूनिट है। तो स्टिक मींस ये यूनिट है और ये क्या है, नंबर। तो आप क्या कर सकते हो, आप किसी भी measurement को दिखा सकते हो एक नंबर और एक यूनिट से। तो जब आप कोई चीज मेजर करते हो, यानी आपके पास दो चीजें होती है, एक होता है नंबर और दूसरा होता है यूनिट। तो यूनिट क्या है, तो unit is actually a reference standard. तो आपने क्या किया, एक रेफरेंस स्टैंडर्ड लिया है ठीक है, ये रेफरेंस स्टैंडर्ड है जो आपने इस्तेमाल किया। ये रेफरेंस आपको बताता है कि ये चीज कितनी बड़ी है। तो ये जो रेफरेंस स्टैंडर्ड है दोस्तों, इसी को आप यूनिट बोलते हो। और कोई भी measurement को आप नंबर और यूनिट के फॉर्म में दिखा सकते हो। अब मैंने एक measurement लिया, सपोज मैंने इसको एक मीटर लेंथ की एक हम, हमने क्या लिया, एक वायर ली जिसकी लेंथ कितनी होगी, वन मीटर होगी। तो मीटर स्केल हमने इस्तेमाल किया और इसकी जो हाइट है उसको नाप लिया और सपोज ये फाइव मीटर आया, फॉर एग्जाम्पल ये फाइव मीटर आया। तो अब ये जो measurement है, इसकी लेंथ की जो measurement है उसको मैं कैसे दिखा सकता हूं, तो मैं इसको लिख सकता हूं फाइव मीटर। अब यहां पे फाइव है नंबर और मीटर है यूनिट। तो देखो दोस्तों, अगर मैंने सेंटीमीटर की स्केल ली और इसको मेजर किया तो ये कितना आएगा, ये आएगा 500 सेंटीमीटर। अब देखो दोस्तों, यहां पे यूनिट चेंज हो गया और नंबर भी चेंज हो गया, लेकिन इसका जो लेंथ है वो चेंज नहीं होगा। तो अगर आपने यूनिट चेंज कर दिया, ठीक है, यूनिट जो आप कैलकुलेट कर रहे हो, आप जो कैलकुलेट कर रहे हो वो उसका अगर आपने measurement का टाइप चेंज भी कर दिया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आपकी measurement उससे चेंज नहीं होती। तो इसका मतलब यह है कि अगर ये नंबर एन है और ये जो यूनिट है उसको अगर मैं यू बोलता हूं तो नंबर और यूनिट ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। यानी आप इसको ऐसे लिख सकते हो N one U one is equal to N two U two is equal to constant. तो आप कोई दूसरी सिस्टम यूज करते हो, जैसे कि यहाँ पे मीटर की जगह पे मैंने कौन सी सिस्टम यूज की है, सेंटीमीटर वाली, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, measurement वही रहेगी, आपका यूनिट चेंज होगा, साथ में उसका नंबर चेंज होगा, बट आपकी जो measurement है वो उतनी ही रहेगी। आया समझ में? तो ये जो है ये आपको याद रखना है कि नंबर एंड यूनिट, इसका जो मल्टीप्लीकेशन है वो measurement होता है और वो चेंज नहीं होता। अब दोस्तों ये जो यूनिट होता है इसकी कुछ characteristics है जो हमें यहां पे देखनी है। यूनिट की characteristics, तो चलो यूनिट की characteristics यहां पे पढ़ते हैं। तो what are the characteristics of unit? तो भाई जो यूनिट है वो कैसा होना चाहिए? तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक जो यूनिट के पास होनी चाहिए, it should be, it should be universally accepted.
तो जो भी यूनिट आप इस्तेमाल कर रहे हो वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई आप इस्तेमाल कर रहे हो उसको सिर्फ और यूनिवर्स में कोई उसको जानता ही नहीं। जैसे कि आपने कोई, जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया कोई स्टिक आपने ले ली और आप बोल रहे हो कि जो मेरे घर की लंबाई है, है ना, मेरे घर की जो लंबाई है वो फाइव स्टिक्स है और जो चौड़ाई है वो फोर स्टिक है, और आप बोलोगे कि मुझे ये बेचना है, घर बेचना है, ठीक है, तो जो खरीदार है वो उसको कुछ समझ में नहीं आएगा कि आपका, आपके घर की जो लंबाई है और चौड़ाई है वो एक्चुअल में कितनी है और ये कितने, कितना एरिया है, ये एरिया कितना है उसको समझ में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि भाई आपने आपका खुद का एक यूनिट बनाया है। वैसे ही अगर वो भी अपना खुद का एक यूनिट बना के लेके आता है, उसके पास कुछ अलग लेंथ की स्टिक है और वो बोलेगा कि भाई मैं तो इससे ही मेजर करूंगा और ये जो एरिया है वो मुझे इसके हिसाब से ही परचेस करना है, तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए जो यूनिट है वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए, यानी ऐसा यूनिट होना चाहिए जो आपको भी पता हो, सामने वाले को भी पता हो। जैसे कि अगर आप घर बेचना चाहते हो, कोई भी लैंड बेचना चाहते हो, तो आप स्क्वायर फीट्स में उसको बेचते हो, सही है, स्क्वायर फीट्स में आप उसको बेचते हो। तो फीट यानी फुट, ये जो है ये आपको भी पता है कितना होता है, वन फुट यानी कितना डिस्टेंस है वो आपको भी पता है और सामने वाले को भी पता है। तो ऐसा यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए। सिमिलरली जो लैंड है उसका जो एरिया है वो मीटर स्क्वायर में भी मेजर किया जाता है, मीटर स्क्वायर में ही एक्चुअल में वो बेचा जाता है। तो जब आप उसको इस्तेमाल कर रहे हो तो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड चीज इस्तेमाल करनी है, जैसे कि मीटर। तो मीटर स्क्वायर में जो एरिया आप कैलकुलेट करोगे वो दूसरे को भी पता होगा, क्योंकि उसको पता है कि मीटर यानी कितना होता है। तो ये जो यूनिट है मीटर, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यूनिट है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो यूनिट वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए। दूसरा, it should be reproducible, it should be reproducible. तो भाई जो भी आप यूनिट इस्तेमाल कर रहे हो रिप्रोड्यूसिबल होना चाहिए, यानी वो आप रिप्रोड्यूस करते आना चाहिए। जैसे कि वन केजी है तो उसकी एक कॉपी बनाते आनी चाहिए आपको, यानी वन केजी से आप दूसरा वन केजी भी बना सकते हो एज it is. तो कॉपी बनाते आनी चाहिए, यानी रिप्रोड्यूस उसको करते आना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो पूरे वर्ल्ड में इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ एक ही यूनिट रहेगा, है ना। और फिर जो वन केजी है, जैसे कि पूरे जल, पूरा जो सिटी है, जैसे कि बंबई सिटी है, पूरे बंबई सिटी में एक ही वन केजी है। तो अगर किसी को भी सब्जी खरीदनी है तो वो क्या करेगा, वो उसको वो वन केजी वहां से मंगाना होगा, तो सब लोग एट अ टाइम मांगेंगे, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए क्या होना चाहिए, उसकी कॉपीज बननी चाहिए, तो उसकी मल्टीपल कॉपीज बना देंगे, वन लाख कॉपीज बना देंगे, और सब लोग जिनको जिनको, अ, सब्जी मेजर करनी है, है ना, तो वो क्या करेंगे, वो वहां से परचेस कर लेंगे उस वन केजी को। तो रिप्रोड्यूसिबल होना बहुत जरूरी है। अगर वो रिप्रोड्यूसिबल नहीं हो पाया तो हमारे कुछ काम का नहीं है। तीसरा, ये जो यूनिट होता है इसकी तीसरी कैरेक्टरिस्टिक है कि भाई जो यूनिट है वो इजीली अवेलेबल होना चाहिए। तो unit should be easily available, तो इजीली अवेलेबल होना चाहिए। अगर ये अवेलेबल ही नहीं हुआ तो फिर हमें बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर किसी को भी कुछ भी परचेस करना है, कुछ भी बेचना है, तो उसको जो यूनिट लगेगा, जैसे कि सब्जी बेचना है, कुछ भी बेचना है, तो उसके लिए जो उसको यूनिट लगता है वो इजीली अवेलेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको 400 किलोमीटर 500 किलोमीटर पे जाने, जाके वो परचेस करना पड़ रहा है। तो वो क्या होना चाहिए, वो इजीली अवेलेबल होना चाहिए। तो और एक फोर्थ जो कैरेक्टरिस्टिक है इसकी वो है कि it should be invariable, it should be invariable, यानी जो यूनिट है वो इनवेरिएबल होना चाहिए, यानी वैरी नहीं करना चाहिए with respect to space and time. यानी भाई आप यहाँ पे मेजर कर रहे हो, जैसे कि वन केजी शुगर आपने परचेस की, यहाँ पे आप परचेस कर रहे हो तो वो वन केजी है, और आप कहीं दूसरी जगह पे जाते हो, यानी स्पेस में अगर आप मूव करते हो, कुछ दूसरी जगह पे जाते हो और वहां पे मेजर करते हो तो वहां पे वन केजी नहीं है, वहां पे वो आधा केजी हो गई है ना, या तो फिर सेवन फिफ्टी ग्राम्स हो गई, या तो फिर नाइन हंड्रेड ग्राम्स हो गई। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, स्पेस के हिसाब से ये इनवेरिएबल नहीं होना चाहिए, स्पेस के हिसाब से, यानी आप कहीं दूसरी जगह पे गए तो। और टाइम के हिसाब से भी उसने वेरी नहीं होना चाहिए, यानी आपने जो यूनिट लिया है वन केजी का, वो आज मेजर कर रहे हो आप वन केजी मिल रहा है, लेकिन एक साल के बाद जब आप उसको मेजर करने लग गए तो आपको पता चला कि भाई वो अब वन केजी नहीं मेजर कर रहा है, अब वो कितना मेजर कर रहा है, नाइन हंड्रेड ग्राम मेजर कर रहा है, तो हंड्रेड ग्राम का आपका नुकसान हो गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, और ऐसा नहीं होना चाहिए इसलिए इसकी ये कैरेक्टरिस्टिक बहुत जरूरी है कि भाई it should be invariable. Unit कैसा होना चाहिए, इनवेरिएबल होना चाहिए, वेरिएबल उसने नहीं चाहिए। तो अब दोस्तों ये जो कैरेक्टरिस्टिक है वो पढ़ने के बाद हम देखते हैं system of units. तो भाई इसको यूनिवर्सली एक्सेप्टेड करवाने के लिए, ये जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक है उसको अचीव करने के लिए system of units बनाई गई। तो एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था गॉस। तो उस गॉस साइंटिस्ट ने 1832 में यह बताया कि भाई आप क्या करो, एक सिस्टम बनाओ units की जो कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेड हो। तो फिर सब लोग लग गए काम पे, सबने अपनी अपनी बनानी स्टार्ट की सिस्टम्स। तो सबसे पहली जो सिस्टम आई वो सीजीएस सिस्टम थी। अब ये सीजीएस सिस्टम क्या है, तो जो बेसिक तीन फिजिकल क्वांटिटीज है, लेंथ, मास एंड टाइम, तो उसको मेजर करने के लिए यहां पे देखो, लेंथ को मेजर करने के लिए सेंटीमीटर, सी फॉर सेंटीमीटर, तो लेंथ को मेजर किया गया सेंटीमीटर में, जी फॉर ग्राम, तो मास को मेजर करने के लिए ग्राम इस्तेमाल किया गया और टाइम को मेजर करने के लिए सेकंड इस्तेमाल किया गया। तो ये जो सीजीएस सिस्टम है, ये सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, ये सिस्टम है। तो ये इसका फुल फॉर्म है। यानी जब भी आपको मास मेजर करना हो तो आप ग्राम में ही मेजर करोगे, किलोग्राम में नहीं, ग्राम में। अगर आपको टाइम मेजर करना है तो सेकंड में मेजर करो, अपना अपना टाइम नहीं चलेगा, है ना? नहीं तो आप बोलोगे अपना टाइम आएगा, ऐसा नहीं चलेगा। वैसे ही अगर आपको लेंथ मेजर करनी है तो वो आप सेंटीमीटर में ही मेजर करोगे। तो ये है सीजीएस सिस्टम, ये फर्स्ट सिस्टम थी। सेकंड जो सिस्टम थी वो थी एमकेएस सिस्टम, ये भी बहुत ज्यादा फेमस। अब हम यहाँ पे बहुत सारे सिस्टम एक्चुअल में डेवलप हुए थे, लेकिन जो फेमस फेमस सिस्टम है बस हम तीन ही सिस्टम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो पहली जो थी वो सीजीएस सिस्टम थी, दूसरी जो सिस्टम आई वो एमकेएस सिस्टम थी। तो बोला कि भाई ये जो सिस्टम थे बहुत ही छोटी है, सेंटीमीटर डिस्टेंस बहुत छोटा है, तो क्या करेंगे, तो बड़ा वाला इस्तेमाल करेंगे। तो फिर सेंटीमीटर के भी जगह पे इन्होंने स्टार्ट किया मीटर, तो लेंथ को मेजर करने के लिए मीटर इस्तेमाल किया। और जो ग्राम है वो भी बहुत छोटा है, यानी बहुत कम वेट है, तो मास को मेजर करना है तो आप क्या किसमें मेजर करोगे, ग्राम में नहीं करेंगे, किसमें करेंगे, किलोग्राम में करेंगे। तो किलोग्राम, तो K for kilogram, M for metre, और टाइम को सेकंड में ही रखा, तो टाइम को मेजर करने के लिए ये भी सेकंड ही इस्तेमाल करते थे। तो लगभग लगभग दोनों जो सिस्टम थी वो सेम ही थी, बस फर्क इतना था कि ये छोटी सिस्टम थी, ये बड़ी सिस्टम थी। आया समझ में? ओके चलो। उसके बाद में जो थर्ड सिस्टम थी जो कि ब्रिटिश लोगों ने डेवलप की थी अपने लिए, खुद के लिए, तो ब्रिटिशों का राज था पूरी दुनिया पे, तो उन्होंने अपने लिए एक डेवलप की जिसको हम बोलते थे एफपीएस। तो एफपीएस का मतलब क्या है कि जो लेंथ है, देखो लेंथ यहाँ पे सेंटीमीटर में, यहाँ पे मीटर में, तो यहाँ पे लेंथ किसमें मेजर करती थी, तो वो फुट में मेजर किया करते थे लेंथ को, ठीक है, या तो फिर आप इसको बोल सकते हो फीट में मेजर किया करते थे। दूसरा जो वो मेजर करते थे वो पाउंड में मेजर करते थे, पाउंड। मास को यहाँ पे देखो ग्राम में, यहाँ पे किलोग्राम में, यहाँ पे पाउंड में मेजर करते थे वो। तो ये ब्रिटिश सिस्टम थी, और टाइम को ये भी सेकंड में ही मेजर करते। तो सेकंड बहुत फेमस था, है ना, <laughs> सब जगह पे सेकंड इस्तेमाल किया है, बस ये चेंज कर दी उन्होंने लेंथ, क्या पता क्या दुश्मनी थी उनकी लेंथ और मास से, लेकिन उन्होंने उसको चेंज कर दिया बस टाइम को। लेकिन टाइम देखोगे आप तीनों सिस्टम में लगभग लगभग सेम ही मेजर हुआ सेकंड्स में। अब यहाँ पे देखो ये जो फुट होता है वो कितना होता है, वन फीट यानी कितना होता है, तो भाई एक मीटर में ये सवा तीन फुट आता है, three point two five foot, इतना छोटा, यानी ये छोटा है, मीटर से छोटा है। पाउंड यानी 454 ग्राम्स, तो 454 ग्राम्स, पाउंड बड़ा है, ग्राम से बहुत बड़ा है। और किलोग्राम में कितने आ जाएंगे फिर, दो पाउंड आ जाएंगे लगभग लगभग अप्रोक्सीमेटली, ओके। तो ये जो तीन सिस्टम है, ये सिस्टम अलग अलग तरीके से डेवलप हुई। अब इसमें ये जो सीजीएस सिस्टम थी और जो एमकेएस सिस्टम थी, ये दोनों जो सिस्टम है इसको मेट्रिक सिस्टम कहा जाता है। मेट्रिक सिस्टम, मेट्रिक सिस्टम यानी इसमें जो चीजें थी वो टेन के मल्टीपल्स में थी। जैसे कि एक सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को आप अगर यहाँ पे देखते हो मीटर में कन्वर्ट करना हो तो आप क्या कर सकते हो, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो वन सेंटीमीटर को अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, वन मीटर मिल जाता है। हंड्रेड सेंटीमीटर यानी वन मीटर, ठीक है। तो अगर आप ऐसे टेन के मल्टीपल्स में इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो तो जो भी आता है जैसे डेका मीटर है ना, सेंटीमीटर, नैनोमीटर, किलोमीटर, ये सारे टेन के मल्टीपल्स में है, इसलिए इनको मेट्रिक सिस्टम बोला जाता है। वैसे ही ग्राम, तो वन थाउजेंड ग्राम यानी वन किलोग्राम, तो वन थाउजेंड ये टेन का मल्टीपल है। तो ऐसे ही आप अगर मल्टीप्लाई करते जाओगे, टेन टेन के फॉर्म में मल्टीप्लाई करते जाओगे तो बड़े units आपको मिलेंगे। जैसे कि ten raise to three, one thousand यानी वन थाउजेंड ग्राम यानी वन किलोग्राम, वैसे ही वन थाउजेंड किलोग्राम यानी वन मेगाग्राम है ना, ten to the power six. तो इस तरीके से ये टेन के मल्टीपल में होने की वजह से इनको मेट्रिक सिस्टम बोला जाता था। जबकि ये जो फुट पाउंड सेकंड सिस्टम है, ये सिस्टम मेट्रिक सिस्टम नहीं है। तो आया आपको समझ में ये system of units, तीन system of units हमने देखे, लेकिन ये जो तीनों के तीनों system of units थे, ये जो system of units थे उनको नाइनटीन सिक्सटी में, कब नाइनटीन सिक्सटी में जो कॉन्फ्रेंस हुई, वर्ल्ड के कॉन्फ्रेंस, इसमें डिस्कार्ड कर दिया गया। उनको बोला गया कि ये जो सिस्टम्स है ये आउटडेटेड सिस्टम्स है। तो नाइनटीन सिक्सटी में ये कुछ जो इलेवेंथ कॉन्फ्रेंस थी उनकी, उसमें एक नई सिस्टम लेके आए जिसको बोला जाता है सिस्टम इंटरनेशनल। क्या बोला जाता है? सिस्टम दी इंटरनेशनल। तो ये सबसे पहले सिस्टम है जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड हुई, यानी जिसको सबने माना, ऑल कंट्रीज, ऑल कंट्रीज ने क्या किया, इसको मान लिया सिस्टम द इंटरनेशनल को, यानी एसआई सिस्टम। ये सिस्टम बड़ी फेमस हुई और आज हम जो इस्तेमाल करते हैं वो यही सिस्टम है, एसआई सिस्टम जिसको आप बोलते हो। क्या बोलते हैं? एसआई सिस्टम। तो आपने नाइन्थ टेंथ क्लास में कई बार ये वर्ड पढ़ा होगा कि एसआई सिस्टम में ये है, एसआई सिस्टम में वो है, जैसे कि लेंथ मेजर करते हैं तो वो मीटर में मेजर करते हैं वगैरह वगैरह। तो आपने ये देखा होगा। तो आगे आपको दोस्तों समझ में है ना। तो चलो आज के लिए आपको एक क्यूरियोसिटी क्वेश्चन देता हूं। आपको मुझे बताना है कि वन यार्ड यानी कितना होता है, वन यार्ड यानी कितना होता है। तो कमेंट सेक्शन में जाओ और कमेंट करो कि वन यार्ड यानी कितना होता है। फाइंड करो, गूगल करो, कुछ भी करो, लेकिन वो जो आंसर है वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। तो चलो बस आज के लिए बस इतना ही। अगले लेक्चर में हम सिस्टम इंटरनेशनल जो है एसआई सिस्टम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। चलो thank you, thank you very much.